Hello students, welcome to math class. आज की class में हम activity solve करेंगे. मैं आपको activity है, वो explain करूंगी. फिर आपको same way activity अपनी notebook में solve करके मुझे photo send करनी है. ये activity आपकी subject enrichment का part है, जिसके आपको 10 marks मिलेंगे. So, ये आप सभी के लिए compulsory है, ये activity आपको अपनी notebook में करना है और मुझे send करनी है. जिससे कि आपकी जो 10 marks exam से related, ये आपकी deduct ना हूँ, आपको proper जो complete 10 marks आपके add हूँ. तो आपको ये compulsory है, ये activity करके मुझे आज ही send करनी है. ओके? So, अब हम अपनी activity start करते हैं. Look at here. First question है, Read the given numbers and write what comes in between. आपको number को पहले ध्यान से read करना है, फिर ये बताना है, कि इनके बीच में क्या आएगा. Okay. So, first number है, 8, box बनावा है, 10. 8 और 9 के बीच में क्या number आएगा, वो आपको यहाँ पे fill करना है. अभी आपको ये not down ही करना है, आपको जो homework का है, वो मैंने आपके लिए not down किया, as a homework, तो आपको वो करना है, अभी आपको just video देखना है. 8 और 10 की बीच में क्या number आएगा? 8, 9, 10. तो हम यहाँ पे कितना number लिखेंगे? 9. Okay. Next. 1, 3. तो 1 और 3 के between में, 1, 2, 3. आप यहाँ पे कितना number करेंगे? 2. 5, 6, 7. तो यहाँ पे 7 नोट करेंगे? 2, 4, 2, 3, 4. तो आप यहाँ कितना number down करेंगे? 3. 7, 8, 9. तो यहाँ पे 8. Next इसी में, 0, 1, 2. 1, 4, 5, 6. 6, 7, 8. 8, 3, 4, 5. तो आप यहाँ पे कितना number करेंगे? 4. ओके, यह हो गया between number. Next है. Right, what comes before, what comes after. Before number, after number लिखना है. तो 1 के पहले कुन सा number आता है? 1 के पहले आता है 0. आपको पहले blank दिया हुआ है, या पहले box बनाँआ है, it means आपको before number लिखना है यहाँ पे. तो आप कितना लिखेंगे? 0. 8 के पहले, या 8 का before number क्या होगा? 8 के before होगा? 7. 10 के before? 9. यह हो गया before number. Next है, after number. तो after box बनाँआ है, digit के, तो it means after number यहाँ पे आपको फिल करना है. तो 7 के after, 7, 8, 9, 10, 4, 5, complete. ओके, इसी से बैसे पे मैंने आपको वक्षीर दी है, अब हम इनमें color करेंगे, आपको इनमें color भी करना है. कि जो जो blank में आपने फिल किया है, box में, उन सारे digits को आपको क्या करना है, color करना है. आपके पास colorful colors हैं, okay, pencil colors, उन colors का आपको use करके, इन सब में colorful करना है, इस activity को. तो जो जो आप box में fill करें, उनमें सभी में आपको कौन सा color करना है, pencil color करने हैं, और जो आप box में लिखोगे, उनहीं में आपको color करना है, understand, five, यहां होगा six, six, seven, okay, सारा यह, जिससे आप color करेंगे, तो यह एकदम क्या हो जाएगा, colorful हो जाएगा, और जैसे यह colorful हो जाएगे, आप मुझे इनकी photo send करना, यह देखो, हो गया यह paste colorful, आपकी activity भी complete हो गई, और आपको before, after or between number का, topic भी clear हो गया, अभी, यह जो page आपको show हो रहा है, यह आपका homework है, आपको अपनी notebook में यह करना है, same question है, between, after, before number, heading डालके, colorful करके, आपकी complete करके, आज मुझे send करना, आपके marks add होंगे, so for compulsory for all students, thank you,